नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं prime tv की चर्चा और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी। कृष्ण कन्हैया हम आएंगे, माखन वहीं खिलाएंगे, मथुरा को पहचान लौटाकर अपना वचन निभाएंगे। क्या ये बात भी अब सार्थक साबित होगी? दरअसल ये मेरा कहना नहीं है, ये भाजपा समर्थकों का कहना है। और आज ये सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि कुछ साल और कुछ ऐसी ही लाइन राम मंदिर के लिए आपको सुनने को भी मिली होगी, राम लला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे।
रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे। रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे।
तो सी एम योगी आदित्यनाथ का ये बयान आपने सुना जिसमें वो कहते हुए नजर आए कि राम लला हम आएंगे, मंदिर वही बनाएंगे। लेकिन एक और लाइन आपको सुनाते हैं, राम लला हम आएंगे, मंदिर वही बनाएंगे, पर तारीख नहीं बताएंगे। राम मंदिर को लेकर सालों तक विपक्ष भाजपा की चुटकी लेता हुआ भी नजर आया। इस दौरान नेताओं की तरफ से क्या बयान दिए गए वो सुनिए।
कि सौगंध राम की खाते हैं, मंदिर वही बनाएंगे, पर तारीख नहीं बताएंगे। कि सौगंध राम की खाते हैं, मंदिर वही बनाएंगे, पर तारीख नहीं बताएंगे।
राम लला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे। राम लला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे।
तो भाई अब राम मंदिर भी बन रहा है, तारीख भी तय है जिसकी प्राण प्रतिष्ठा पी एम मोदी बाईस जनवरी को करेंगे।
हम लोग नारा लगाते थे, रामलला हम आएंगे, मंदिर वही बनाएंगे। कांग्रेस के लोग हंसते थे, कहते अरे कैसे बना देंगे। भाइयों बहनों, रामलला हम आएंगे, अब मंदिर यही बनाएंगे। फिर कांग्रेस के लोग हंसते थे, कहते थे कि क्या ये संभव हो पाएगा। और भाइयों बहनों, आज आप में से किसी को संदेह है क्या कि Ayodhya में राम मंदिर का निर्माण नहीं हो रहा है? हो रहा है ना?
सी एम योगी आदित्यनाथ का ये बयान सुना जिसमें उन्होंने साफ तौर पर विपक्षी दलों पर हमलावर होते हुए वो नजर आए और कहा कि पहले विपक्षी दल ये कहते थे कि राम लला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, पर तारीख नहीं बताएंगे। अब तारीख भी बन रही है, तारीख भी तय हो चुकी है, राम मंदिर का निर्माण भी लगभग लगभग पूरा हो चुका है और वहीं अब राम मंदिर निर्माण के प्राण प्रतिष्ठा से पहले प्रधानमंत्री मोदी मथुरा श्री कृष्ण जन्मभूमि पहुंचे। नरेंद्र मोदी बतौर पी एम देश के पहले प्रधानमंत्री है जो भगवान कान्हा के जन्मस्थान पर पहुंचे। ठीक राम मंदिर और ज्ञानवापी की ही तर्ज पर महीनों से इलाहाबाद हाईकोर्ट में श्री कृष्ण जन्मभूमि के कॉरिडोर का केस चला। पिछले ही हफ्ते अदालत ने इसमें फैसला भी सुना दिया, कॉरिडोर बनने का रास्ता साफ हो गया है। उसी समय प्रधानमंत्री के मथुरा दौरे का कार्यक्रम भी फाइनल हो गया है। गजब संयोग बना उस वक्त, जहां एक तरफ यू पी की योगी सरकार मथुरा में श्री कृष्ण जन्मभूमि पर कॉरिडोर बनाने जा रही है। इससे पहले वाराणसी में काशी विश्वनाथ मंदिर पर भी कॉरिडोर बन चुका है।
मिर्जापुर में मां विंध्यवासिनी मंदिर में भी कॉरिडोर बन रहा है। अब बड़ा सवाल यह है कि ब्रज की धरती से क्या दो हज़ार चौबीस का शंखनाद बीजेपी कर चुकी है और आज कान्हा की नगरी से पीएम मोदी ने क्या संदेश देने का काम किया है, और आज इन तमाम बड़े सवालों पर बड़ी चर्चा होगी। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि दो हज़ार चौबीस की लड़ाई क्या कृष्ण जन्मस्थान तक आई है। आज ये सवाल इसलिए बहुत जरूरी हो गया है क्योंकि आज प्रधानमंत्री मोदी ने अपने संबोधन के दौरान एक बड़ी बात यह भी कही कि आजादी के बाद से मथुरा की तरफ किसी ने ध्यान नहीं दिया, मथुरा के विकास पर इतना काम नहीं किया गया जितना कि किया जाना चाहिए था। और इशारों इशारों में वो ये भी कहते हुए नजर आए हैं कि अब राम मंदिर के बाद मथुरा के जीर्णोद्धार की बारी है। तो देखिए, जब प्रधानमंत्री मोदी श्री कृष्ण की नगरी पहुंचे तो उन्होंने संबोधन भी दिया। इस संबोधन में प्रधानमंत्री मोदी की बड़ी बात यह रही कि मथुरा के कण-कण में कृष्ण समाये हुए हैं, यहाँ वही आते हैं जिन्हें कृष्ण और श्री जी बुलाते हैं। और प्रधानमंत्री मोदी श्री कृष्ण जन्मस्थान पहुंचने वाले पहले प्रधानमंत्री है। दरअसल प्रधानमंत्री तो बहुत पहुंचे, लेकिन श्री कृष्ण जन्मस्थान पर पहुंचने पहुंचने वाले पीएम पहले प्रधानमंत्री बन चुके हैं। आपको बता दें कि दो हज़ार चौदह के बाद से ये लगातार पीएम का चौथा मथुरा का दौरा है। यहां आते ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साफ तौर पर कहा कि मथुरा के कण-कण में भगवान कृष्ण समाये हुए हैं और यहां वही आते हैं जिन्हें कृष्ण और श्री जी बुलाते हैं। ये तो श्यामा श्यामा का धाम है, ब्रज की रज पूजनीय है, इसमें राधा रानी रमी है। विश्व की यात्रा का जितना लाभ होता है उतना अकेले ब्रज की यात्रा करने से लाभ मिल जाता है। मुझे मां गंगा ने बुलाया और दो हज़ार चौदह से आपके बीच आकर बस गया। ये बातें आज प्रधानमंत्री मोदी ने मथुरा में कही हैं। अब मथुरा दौरे के जरिए क्या दो हज़ार चौबीस का बीजेपी ने शंखनाद किया है? जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी ने आज अपने संबोधन में साफ तौर पर यह कहा कि हमारे देश की आजादी के बाद मथुरा पर इतना ध्यान नहीं दिया गया जितना दिया जाना चाहिए था, तो क्या अब Ayodhya के बाद अगला मैनिफेस्टो जो बीजेपी का होगा उसमें श्री कृष्ण जन्मस्थान एक बड़ा मुद्दा बनकर उभरेगा? और अब इसकी काट आखिर विपक्षी दलों के पास क्या होगी? आज इन तमाम बड़े सवालों पर हम बड़ी चर्चा करेंगे, जिसके लिए रजनीकांत मिश्रा प्रवक्ता रालोद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, गजेंद्र त्रिपाठी राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ जुड़ चुके हैं, वहीं सैयद मोहम्मद तकी आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता हमारे साथ हैं, देवेंद्र नाथ मिश्रा नेता बीजेपी के इस चर्चा में हमारे साथ जुड़ चुके हैं, इसके साथ ही आरिफ हबीब नेता सपा इस चर्चा में हमारे साथ जुड़ चुके हैं। इस चर्चा की शुरुआत सबसे पहले देवेंद्र मिश्रा जी से करते हुए, देखिए देवेंद्र मिश्रा जी, आज प्रधानमंत्री मोदी मथुरा में मौजूद हैं। इस दौरान उनके संबोधन की बड़ी बातें ये रही कि प्रधानमंत्री मोदी ने साफ तौर पर कहा कि जब से हमारा देश आजाद हुआ है तब से लेकर मथुरा की तरफ इतना ध्यान नहीं दिया गया है। क्या अगले मैनिफेस्टो जब बीजेपी जारी करेगी तो उसमें राम मंदिर की जगह अब श्री कृष्ण एक बड़ा मुद्दा बनेगा? क्या अगले मैनिफेस्टो जो बीजेपी की तरफ से आएगा उसमें Ayodhya को एक जिस तरीके से Ayodhya को मुद्दा बनाया गया था, क्या उसी तर्ज पर इस बार मथुरा मुद्दा बनेगा? देवेंद्र जी।
राधे राधे।
कोई शक नहीं, रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, देश भी बताएंगे और देश को हाथ
हम्म
वहां तक पहुंचाएंगे। मथुरा हमारी आस्था का विषय है, पूरे हिंदू समाज की आस्था का विषय है।
हम्म
और कॉरिडोर काशी का बना, Ayodhya का बन रहा है, विंध्यवासिनी मैया का कॉरिडोर बना।
हम्म
जितने भी धार्मिक स्थल हैं बड़े, उनका विकास कैसे हो, तो विकास तो बहुत तरीके के और सब हो रहे हैं। सड़कें बन रही हैं, बिजली पे काम हो रहा है, स्वास्थ्य पे काम हो रहा है, शिक्षा पे काम हो रहा है। लेकिन सरकार की बड़ी उपलब्धि अगर कही जाए तो जो सनातन धर्म या हिंदू तो की बात करें, तो उस पे उस पैरामीटर पे भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से खरी उतर रही है।
हम्म
अब इनके पेट में दर्द हो सकता है, उसके हमें परवाह नहीं।
हम्म
ये हिंदुस्तान है, यहां हिंदू चढ़ के बोलेगा। आज माननीय प्रधानमंत्री जी, ये सही है कि मथुरा में पहली बार कोई प्रधान
प्रधानमंत्री गया, इसका फक्र है हमें और आज पूरे देश की जनता को इसमें नाज है कि प्रधानमंत्री जी वहां गए और आज विकास परियोजनाओं का भी हजार करोड़ का होने का, अब विकास का पहिया जो मथुरा में चलना चाहिए था उस पर एक कदम आज हम आगे बढ़ गए।
हम्म
मैं साधुवाद देता हूं माननीय न्यायालय को, उन्होंने रास्ता साफ किया, जैसे श्री राम मंदिर का रास्ता साफ किया। और मैं उन सभी मुस्लिम बंधुओं का भी आभार व्यक्त करता हूं जिन्होंने Ayodhya में आगे बढ़ के सुलह समझौता किया और आज मंदिर भव्य रूप दे रहा है। हम अपेक्षा करते हैं कि मथुरा में भी तो आज चूंकि ब्रज रज उत्सव है, तो ऐसे में वहां पे अगर प्रधानमंत्री जी गए हैं और जिस तरह से उसको राजनीतिक विश्लेषक या अन्य दल के लोग देख रहे हैं, निश्चित रूप से उनके जो अपेक्षाएं हैं या विपक्षियों की जो शंकाएं हैं वो गांठ बांध लें, वो पूर्ण होने जा रही है, कोई नहीं रोक सकता।
हबीब जी आज ठीक है, ठीक है, अब ओपनिंग रिमार्क सबसे लेते हैं। देखिए आरिफ हबीब जी, साफ तौर पर देवेंद्र नाथ मिश्रा जी का कहना है कि भारत में हिंदू बोलेगा, हिंदू सर चढ़ के बोलेगा और साफ तौर पर एक कड़ा संदेश दिया गया है कि हिंदुत्व की राह को लगातार बीजेपी कस के पकड़ी है और हिंदुत्व के मुद्दे को धार देने की कोशिश लगातार बीजेपी की तरफ से की गई है। इसकी काट समाजवादी पार्टी के पास क्या होगी, क्योंकि लगातार जिस तरीके से अभी देवेंद्र नाथ मिश्रा जी ने साफ तौर पर कहा कि ये सनातनी देश है। देवेंद्र जी, आरिफ हबीब जी, क्या सुन पा रहे हैं आप मुझे? तो आरिफ हबीब जी से संपर्क स्थापित नहीं हो पा रहा है, दोबारा संपर्क करेंगे। देखिए, लेकिन सैयद मोहम्मद तकी साहब, क्या मैं ऑडिबल हूं आपको?
हबीब साहब की भी आवाज आ रही है।
जी देखिए तकी साहब, आप लगा बिल्कुल बिल्कुल।
मुस्कान जी मेरी
देखिए तकी साहब, अब आपसे सवाल पूछते हैं। देखिए जिस तरीके से देवेंद्र नाथ मिश्रा जी लगातार ये जिक्र कर रहे हैं, ये बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि हम लगातार हिंदुत्व की राह पर आगे बढ़ रहे हैं और ये देश हिंदुओं का है, हम सनातन धर्म पर बात करते हैं, सनातन धर्म पर ही चर्चा करते हैं। ऐसे में अब जिस तरीके से हिंदुत्व की राह को बीजेपी धार दे रही है, चूंकि अगर हम नतीजों पर नजर डालें तो हिंदू जो है कोर वोटर बीजेपी का बन के उभरा है, इसकी काट क्या होगी आम आदमी पार्टी के पास?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को हिंदुओं से कोई हमदर्दी नहीं है और ना उनको सनातन धर्म से कुछ लेना देना है, उनको सिर्फ सनातनी करनी है।
हम्म
अगर हिंदू धर्म के हितैषी होते तो सरकारी नौकरियां ना बंद करते, और हिंदू धर्म के हितैषी होते तो पेंशन बहाल करते। आज की डेट में सेना के अधिकारी, पूर्व सैनिक, पुलिस वर्ग के लोग, सी आर पी एफ के लोग पुरानी पेंशन बहाल के करने के लिए लगातार आंदोलन कर रहे हैं, शिक्षक आंदोलन कर रहे हैं। तो ज्यादातर लोग हिंदू ही है ना।
हम्म
जो बच्चियां ओलंपिक में गई थी, मेडल लेके आई थी, उन्होंने जो इल्जाम लगाए उनके साथ जो किया गया है सड़क के ऊपर सबने देखा, वो कौन कहाँ की बच्चियां थी? और कोविड के दौरान जो प्रवाहित हो गई गंगा में किसकी लाशें थी? तो भारतीय जनता पार्टी तो हिंदुओं की सर्वनाशी पार्टी, उसे हिंदू धर्म का सिर्फ दुरुपयोग करके और हमेशा सनातनी करी। सनातन से क्या मतलब उनको?
हम्म
दूसरी बात है, अगर वाकई में हिंदुओं के हितैषी होते तो रुपए की वैल्यू बढ़ती। भारत आप कहते एक ही देश है जो हिंदुओं का देश है, तो एक ही करेंसी तो रुपया है, फिर वो रुपए की वैल्यू क्यों नहीं बढ़ रही है?
हम्म
तो महंगाई तो कंट्रोल कर नहीं पा रहे हैं। एक ही देश अगर आपके पास हिंदू धर्म है और हिंदुओं का धर्म का देश कहते हैं भारत को आप बड़े गर्व से कि भारत सबका देश है, तो उस भारत का क्या हाल हो रहा है? आप देखिए प्रदूषण में क्या हाल, नदियों का क्या हाल है, वायु प्रदूषण का क्या हाल है, वहां क्यों नहीं सफाई हो पा रही है?
तो ये बीजेपी को सिर्फ नौटंकी करना आती है, नौटंकी के अलावा कुछ नहीं आती। बीजेपी जब भी मुख्य सवालों से डरती है, जब उससे अर्थव्यवस्था पर सवाल किए जाने चाहिए, जब उससे देश की प्रगति पर सवाल करने चाहिए, जब उससे सड़कों गड्ढों पर सवाल करने चाहिए, जब उससे शिक्षा व्यवस्था पर सवाल करने चाहिए, तो भगवान की शरण में भगवान के पीछे आके छुप जाते हैं और कहते हैं कि हम भगवान के हितैषी, भगवान को तो सब मानते हैं।
हम्म हम्म
भारत में भगवान का अस्तित्व तो बीजेपी तो अभी आई है, पिछले पांच छह हजार साल से लगातार है, तो हमेशा रहा। कौन भारत में जो है भगवान के अस्तित्व के ऊपर सवाल उठा पाया? बहुत से लोग आए, बहुत से वंशज आए, बहुत से लोगों ने राज किया, भगवान तो हमेशा रहे। कभी किसी ने किसी भी काल में, आप उठा के देख लीजिएगा, किसी भी काल में किसी भी राजा ने कभी धर्म का इतना दुरुपयोग नहीं किया जितना दुरुपयोग इस बार भारतीय जनता पार्टी कर रही है। सब राजा जिसे भी धर्म के आए वो सब अपने राज्यों के लड़े, कभी धर्म के लिए लड़े, धर्म के नाम उत्पात नहीं मचाया।
लेकिन देखिए तकी साहब, कोई ना कोई हर एक पार्टी किसी ना किसी धर्म के इर्द गिर्द घूमती हुई नजर आती है।
बीजेपी ने पिछले
जिस तरीके से बीजेपी इस वक्त हिंदुओं के इर्द गिर्द घूम रही है, तो वही समाजवादी पार्टी और आप पर भी लगातार यही आरोप लगाती है बीजेपी कि आप एम वाई समीकरण को साधते हैं।
बीजेपी बीजेपी
खैर वापस आपका रुख करूंगी, लेकिन देखिए गजेंद्र त्रिपाठी जी, ठीक है तकी साहब एक सेकंड, एक ओपनिंग रिमार्क सबसे लेती हूँ, एक ओपनिंग रिमार्क, ठीक है
मुस्कान जी, एक मिनट एक मिनट मुझे मुझे जवाब, मुस्कान जी एक मिनट एक मिनट मुस्कान जी एक मिनट, इसका जवाब दे दीजिए, जवाब इसका जवाब दे दीजिए ना मुझे एक मिनट।
जी।
ये जो आप बता रहे हैं बीजेपी का वर्जन है, बीजेपी ये दिखाना चाहती है विपक्ष पार्टियां हैं वो सिर्फ किसी दल के हितैषी और हम सब आम आदमी पार्टी सबको साथ में लेके चलती है।
तकी साहब मैं सबका वर्जन बता रही हूँ, मैंने बीजेपी का ही बताया, मैंने सपा का ही बताया, मैंने आपका भी बताया। ये आप मुझे मत बताइए कि मैं किसी एक पार्टी का वर्जन आप तक पहुंचा रही हूँ, ठीक है
आम आदमी पार्टी के अंदर आम आम आदमी पार्टी के अंदर सभी धर्मों के लोग हैं, सबका सम्मान है। आम आदमी पार्टी में अरविंद केजरीवाल है, संजय सिंह है, मनीष सिसोदिया है, तो सभी लोग हैं। तो आम आदमी पार्टी सबका हित लेके चलती है। अब हमने कभी नहीं कहा कि हम किसी धर्म विशेष के साथ हैं। ये होगा किसी का वर्जन कोई इस तरह से पेश करना चाह रहा होगा कि आम आदमी पार्टी देश की पार्टी, सभी भारतीयों की पार्टी है।
बिल्कुल। चलिए ठीक है, गजेंद्र त्रिपाठी जी से एक ओपनिंग रिमार्क अब मैं लेना चाहूंगी। देखिए गजेंद्र जी, जिस तरीके से आज प्रधानमंत्री मोदी ने एक ब्रज की धरती पर पहुंचकर ये जो बड़ा संदेश देने का काम किया है, इसके सियासी मायने क्या है? दो हज़ार चौबीस के चुनाव से पहले ये प्रधानमंत्री मोदी का दौरा कितना अहम है, आप किस नजरिए से देख रहे हैं इसे?
देखिए, आप बीजेपी को जिन लोगों ने प्रारंभ से देखा है, बीजेपी धर्म की ही राजनीति करती है, ठीक है, और धर्म के राजनीति के आड़ में एक मॉडल लेके आई, गुजरात मॉडल, और गुजरात मॉडल को दिखा करके आज वो सत्ता में आ गई।
हम्म हम्म
करना तो उनको धर्म की ही राजनीति है, हिंदुत्व की राजनीति ही उनको भाती है।
हम्म
समाज में जो उनसे जुड़े हुए लोग हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के सदस्य हैं या उनको जो भी चाहने वाले लोग हैं, उन लोगों के ऊपर इसका कोई असर नहीं पड़ता है कि कितने विश्वविद्यालय बन गए, कितने आईटीज बने, कहाँ रोड बनी, कहाँ पे सड़क बनी। समस्याएं क्या नहीं है देश के अंदर। क्या हम आज के भी डेट में हम अपने देश में स्वच्छ जल की बात कर लें तो कितने परसेंट लोग को मिलता है इस देश में?
शिक्षा की क्या हालत है हमारे देश में।
हम्म
लेकिन जिनको जो राजनीति करनी है, जो राजनीति जिनको सूट करती है, वो राजनीति निश्चित तौर से करेगा। और माननीय प्रधानमंत्री जी हिंदू हैं इसलिए वहां गए हैं। जब भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता से पूछा जाएगा तो वो वो यही बात करेंगे कि अब देखिए उन्होंने क्या बोला कि हिंदुत्व की, भाई आप भारत के संविधान को फिर ले जाकर के कहीं और रख दीजिए, उसके बाद से बात कीजिए।
हम्म
संविधान के अंतर्गत जब भी आप आते हैं, संवैधानिक व्यवस्था में ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए कि और लोग देश में नहीं है।
हम्म
जब यह देश में तमाम धर्म के लोग रहते हैं, सबके धर्म की एक अपनी आस्था है, विश्वास है, लोगों लोगों के काम करने के तरीके हैं, जीने के तरीके हैं।
हम्म
और सनातनी कौन नहीं है? जब सनातन शब्द की बात आती है तो सनातनी कौन नहीं है?
हम्म
जो भी इस दुनिया में आया है वो सब के सब सनातनी हैं। तो फिर कहां फिर बांटने का जो वो है, हम लोग जैसे भाषा के अभाव में जितनी भी गलती होती है भाषा के अभाव में होता है।
हम्म
अब ये बताइए, किसी देश में कहीं पर अल्लाह कहा जाता है, कहीं पर भगवान कहा जाता है, कहीं पे गॉड कहा जाता है, तो क्या वो दो चार पांच है?
हम्म
एक ही है ना वो। ये केवल भाषा का अंतर है कि हम कहीं पर रब कहते हैं, ठीक।
बिल्कुल, हम्म
तो भाष भाषा के अभाव में जो आज देखा जा रहा है कि एक धर्म धर्म का जन्म कैसे होता है, ऐसी तो होता है कि जब किसी को कुछ समझ नहीं आता है तो एक धर्म का रास्ता चुन लेता है। और इसी देश में आप देखें, पिछले पिछले दस बीस वर्षों की बात हम कर दें तो आज आप देखें कि जो साईं के अनुयायी हैं वो क्या कहते हैं कि हम हिंदू हैं?
हम्म
वो क्या कहते हैं कि हम मुसलमान हैं? नहीं कहते हैं, वो बिल्कुल नहीं कहते। वो कहते हैं कि भाई हमारा धर्म ही अलग है। इसी तरीके से बहुत सारे लोग हैं जो अपने जीवन को जीते हैं, जीवन जीने का तरीका है। और बीजेपी की जहां तक बात है, भारतीय जनता पार्टी हिंदुत्व की राजनीति को ही करती है, उसी की राजनीति उनको सूट भी करती है।
हम्म
और आप देखें सूट सूट क्यों न करें, आज वो टोटल वोट का पचास परसेंट तक प्राप्त करने की हैसियत में आ गए हैं, तो उनका मनोबल तो बढ़ रहा है, मतलब कि उनके वोटर वोटर दिन प्रतिदिन बढ़ रहे हैं।
बिल्कुल, हम्म
और जब वोटर उनके बढ़ेंगे तो जो उन लोग क्या है, किसी व्यक्ति का टेस्ट, अब भारतीय जनता पार्टी को समझ में आ गया है कि हिंदुत्व का टेस्ट इस देश में अभी बहुत दिनों तक रहेगा, जब तक माननीय योगी आदित्यनाथ देश के शीर्ष पर नहीं बैठते हैं।
हम्म बिल्कुल ठीक है। देखिए, आप आरिफ हबीब जी भी लगातार बहुत समय से इंतजार कर रहे हैं। एक ओपनिंग रिमार्क मैं आपसे चाहूंगी आरिफ हबीब जी। देखिए आरिफ जी, एक साफ तौर पर जो गजेंद्र त्रिपाठी जी है वो ये कहते हुए नजर आए हैं कि बीजेपी को कहीं ना कहीं हिंदुत्व का जो मुद्दा है ये सूट करता है और ये बात जग जाहिर है, छिपी भी नहीं है। यही वजह है कि चुनाव से पहले हिंदुत्व के जो मुद्दे हैं उसको धार देने की कोशिश लगातार बीजेपी करती है, लेकिन आप भी इस बार जातीय जनगणना के मुद्दे को लगातार तूल दे रहे हैं। क्या हिंदुत्व कार्ड के आगे ये आपका मुद्दा काम आएगा? क्या लगता है हबीब साहब?
देखिए मुस्कान जी, <clears throat> मेरी आवाज आ रही है?
जी बिल्कुल आरिफ हबीब जी बताइए।
जी मुस्कान जी, बहुत पहले किसी बुद्धिजीवी ने कहा था कि धर्म एक अल्पकालिक राजनीति है और राजनीति एक दीर्घकालिक धर्म।
हम्म हम्म हम्म
मैं समझता हूं कि भारतीय जनता पार्टी का हिंदू, हिंदुत्व और सनातन से कोई लेना देना नहीं है।
हम्म
वो केवल हिंदू तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं। आज जिन लोगों की नौकरियां छिन गई हैं, जिनके आरक्षण छिन गए हैं, जिनके रोजगार छिन गए हैं, उसमें सब सर्वाधिक संख्या हिंदुओं की। माइनॉरिटी का तो जितना नुकसान होना था हो गया आजादी के बाद, और हम नौकरियों में भी नहीं हैं, हम व्यापार करते हैं छोटा मोटा, अपना परिवार पालते हैं, तो हमारा तो नुकसान कहीं से नहीं हो रहा है इस सरकार में। इस सरकार में नुकसान अगर किसी का हो रहा है तो सनातनियों का हो।
हम्म
तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी हिंदू तुष्टिकरण की राजनीति करती है और धर्म जो है वो
लेकिन देखिए आरिफ हबीब जी, आपने कहा कि जो नुकसान है वो सीधा सीधा सनातनियों का हो रहा है, तो भी आपके राष्ट्रीय महासचिव सनातन धर्म को लेकर ऐसे बयान देते हैं और आप रोक नहीं पाते उनको।
निश्चित रूप से
जब वो ऐसे बयान देते हैं तब आपकी तरफ से कोई एक्शन क्यों नहीं लिया जाता, जब मुखर होकर के स्वामी प्रसाद मौर्य सनातन धर्म को लेकर बोलते हैं?
नहीं, हमारे महासचिव हमारे देखिए ऐसा है कि सनातन धर्म को लेकर के जो बातें वो बोलते हैं वो उनका निजी बयान है, इससे पार्टी का कोई लेना देना नहीं है। और पार्टी के स्तर पर इसको कई बार डिनाई किया जा चुका है।
हम्म
हमारी सांसद डिम्पल जी ने, शिवपाल जी ने, आदरणीय अखिलेश जी ने कई बार कहा कि जो भी बयान आते हैं उनका निजी बयान, इससे पार्टी से कोई लेना देना नहीं, पहली बात।
हम्म
दूसरी चीज मैं ये कहना चाहता हूँ कि धर्म की राजनीति से आप देखिए कि दो हज़ार अठारह में मेरे ख्याल से सब सर्वाधिक राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी और दस से ज्यादा राज्यों में पूर्ण बहुमत की सरकार थी।
हम्म
धर्म की ही राजनीति है कि आज छह राज्यों में उनकी सरकार बची है, बाकी अन्य राज्यों में सरकार कैसे बननी है वो सारा समाज जानता है। अभी धर्म की ही राजनीति प्रधानमंत्री जी कर्नाटक में भी करके आए हैं और वहां भी सत्ता खो बैठे, और धर्म के ही ठेकेदारों को हिमाचल में भी ले जाकर के लगाया था, वहां भी सत्ता खो बैठी।
हम्म
वजह क्या है कि सनातनी जो है वो अब समझदार हो गए हैं।
हम्म
कोर्ट के आदेश से राम मंदिर बन रहा है, राम मंदिर को श्रेय लेने का काम भारतीय जनता पार्टी ना करे।
हम्म हम्म
भारतीय जनता पार्टी उसके पीछे जो जिन लोगों की जाने गई हैं उसका श्रेय लेने का काम करे, जितनी जाने गई हैं उसके पीछे, ठीक है।
ठीक है, हम्म
भारतीय जनता पार्टी का कोई योगदान नहीं है, ये कोर्ट के आदेश से बन रहा है और कोर्ट का आदेश मानना सबका धर्म है, सबका नैतिक कर्तव्य है, इसलिए कोर्ट के आदेश पर किसी को आपत्ति नहीं, पहली बात। दूसरी चीज ये है कि अब हमारे गजेंद्र जी अभी बोल रहे थे भारत एक संविधान से चलता है और एक संविधान जो है वो लोकतंत्र है हमारे यहाँ, और यहाँ धर्म की बात, भाषा की बात, नस्ल की बात या रंग की बात नहीं की जानी चाहिए।
हम्म
निश्चित रूप से प्रधानमंत्री के पद पर जाने के बाद माननीय नरेंद्र मोदी जी के पहले कोई ऐसा प्रधानमंत्री नहीं था जो किसी धर्म को लेकर के कोई बात पब्लिक प्लेस पर सामाजिक कार्यक्रमों में या रैलियों में करता रहा हूँ।
हम्म
वो पूरे देश की बात करता रहा।
ठीक है।
अब अकेले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं वो जो केवल सनातनियों की बात करते हैं।
हम्म
तो निश्चित रूप से अब उनके पतन का कारण है, कोई भी उनकी नौ साल की योजनाएं नहीं है ऐसी, कोई ऐसा उनका विकास का काम नहीं है। दिन ब दिन लोग गरीब होते जा रहे हैं, दिन ब दिन महंगाई बढ़ती जा रही है। जिन वादों को लेकर के वो सत्ता में आए थे, महिलाएं आज सर्वाधिक जो है वो उनके साथ अपराध हो रहा है, अपराध भी चरम सीमा पर पहुंच गया है।
ठीक है। हम्म
सारे आंकड़े जो हैं वो आ, रोके गए हैं, बताया नहीं जा रहे हैं कि हाँ आंकड़े क्या हैं।
ठीक है।
बेरोजगारी का आंकड़ा पैंतालीस साल का पार कर गया है।
हम्म
तो अब स्वास्थ्य की व्यवस्था, शिक्षा की व्यवस्था, आपके रोजगार की व्यवस्था, महंगाई को देखते हुए अब इनके पास कोई चारा नहीं बचा है। इसलिए ये फिर जो है मंदिर और भगवान के आड़ में अपनी विफलताओं को छिपाने का काम कर रहे हैं। मैं समझता हूं कि जनता बहुत ही सजग है, समझदार है।
ठीक है। हम्म
दो हज़ार चौबीस में इनको वापस भेज करके हिंदू भारत के अंदर, इंडिया के अंदर एक ऐसे एक ऐसी सरकार।
बिल्कुल आपने ठीक कहा कि जनता बहुत सजग है, समझदार है, वो हर एक पार्टी के नेताओं के बयान को सुनती है और फिर शायद जनता ये भी नहीं मानने को तैयार हो कि वो निजी तौर पर दिए गए बयान हैं। अब देखिए रजनीकांत मिश्रा जी से एक ओपनिंग रिमार्क जल्दी से लेते हैं। देखिए रजनीकांत मिश्रा जी, भले ही ये हम कह ले कि भारतीय जनता पार्टी के जो लगातार जिसका श्रेय बीजेपी राम मंदिर को लेके लेती है, उसका जो ऑर्डर है, जो फैसला है वो सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया था, उसका श्रेय हर बार बीजेपी लेती है। ऐसे में अब तो राम मंदिर बनकर तैयार हो रहा है, लगभग अंतिम अपने चरण में पहुंच चुका है निर्माण को लेके, और लाजमी है ये दो हज़ार चौबीस में मुद्दा बनेगा। लेकिन अब एक नया मुद्दा तैयार किया गया है बीजेपी की तरफ से, श्री कृष्ण जन्मस्थान, जहां आज एक बड़ा संदेश प्रधानमंत्री मोदी ने दिया है। इस दौरे को आप कैसे देखते हैं, किस लिहाज से आप इस दौरे को देखते हैं रजनीकांत मिश्रा जी?
देखिए, सबसे पहले तो मैं कहूंगा कि वो मथुरा गए और मंदिर गए।
हम्म
एक तो ये डिबेट का विषय नहीं था आज मेरी समझ से कि वो मथुरा गए, कोई हिंदू है पूजा करता है, मथुरा गए, प्रधानमंत्री हैं तो वो मथुरा चले गए, कृष्ण का दर्शन कर लिए।
हम्म
ये कहना कि आज तक कोई प्रधानमंत्री नहीं गया वहां तो ठीक है। और प्रधानमंत्री, देश आजाद हुआ, देश की आज़ादी के बाद तो आम प्रधानमंत्री बने, उनको अलग अलग काम करना था। किसी को श्वेत क्रांति लानी थी, किसी को हरित क्रांति लानी थी, किसी को देश को अन्न के मामले में सक्षम करना था, किसी को I T देना था, किसी को I T M देना था, किसी को इसरो देना था, किसी को सब काम करना था।
हम्म
मोदी जी को यही करना है और हम इसका स्वागत करते हैं। मंदिर बनने का मुझे दुख नहीं है, मंदिर बनने का मैं स्वागत करता हूँ।
हम्म
मंदिर बने, नियम कानून से जिस तरह से कोर्ट के फैसले से मंदिर बन रहा है, बनना चाहिए।
हम इसको ये नहीं मानते कि मोदी जी वहां गए, मथुरा गए तो कोई गलत काम की, ये मैं कैसे कह सकता हूं?
हम्म बिल्कुल।
ये कोई नहीं कहेगा। मंदिर गए, दर्शन करें, दर्शन किया उन्होंने।
हम्म
देखिए, सोच की बात होती है कि अब वो किस सोच से आप राजनीति करना चाहते हैं।
हम्म
मोदी जी को तो मैंने बहुत जगह जाते देखा, मैं आज कहना नहीं चाहता हूं, बहुत जगह जाते देखा, ऐसा नहीं पाकिस्तान ही पहुंच जाते देखा नवाज शरीफ के वहां, बिना बुलाए पहुंच जाते देखा है।
हम्म हम्म
ऐसे काम करने वाले ये पहले प्रधानमंत्री हमारे हैं जो कहीं पहुंच जाएंगे। लेकिन मथुरा जाने का तो मैं स्वागत करूंगा, भाई ठीक है, अब आप राम जन्मभूमि का स्वागत दर्शन करिए, मैं भी जाता हूं मथुरा तो जन्मभूमि का दर्शन करता हूं। मैं तो पांच साल सांसद रहे मेरे नेता वहां, जयंत चौधरी मथुरा के सांसद रहे, पांच साल सांसद रहे, मैंने वहां डेवलपमेंट किया है, मैंने वहां सड़कें बनवाई, मैंने वहां काम किया है, हमने मथुरा के लोगों के बीच में सारा काम किया है।
हम्म बिल्कुल, हम्म
फिर हमारे खिलाफ हेमा मालिनी को लाया जाता, क्या होता है कि कैंडिडेट कैसे लाए जाते हैं और उन्नीस साल अठारह साल का वोटर, ये ये चुनाव को एक दिशा दे देता है। तो सारी चीजें अपनी जगह पे रह जाती हैं।
हम्म
जो राजीव गांधी जी ने किया कि पंचायती राज और अठारह उन्नीस साल के वोटर, तो ये अभी देखिए ना, बहुगुणा जी को अमिताभ बच्चन ने हरा दिया, हेमवंती नंदन बहुगुणा जैसे लीडर को अमिताभ बच्चन जी ने एक बार तुरंत चुनाव लड़े, हरा दिया।
हम्म हम्म
तो इस तरह की भी चीजें कुछ आती हैं राजनीति में जो चलती रहती हैं। मैं ये कहूंगा कि देश किस परिस्थिति से गुजर रहा है, चर्चा उस पर होनी चाहिए। देश में बेरोजगारी है, चर्चा उस पर होनी चाहिए।
हम्म
देश के किसान परेशान है, चर्चा उस पर होनी चाहिए। देश सभी जाति धर्मों का है, चर्चा उस पर होनी चाहिए। और एक बड़े लीडर को जो प्रधानमंत्री के रूप में आदरणीय मोदी जी हैं, उनको तो एकदम से सबके बारे में चर्चा करनी चाहिए। मेरे मेरा मेरा, मेरा ये कहना है। और मंदिर जाना, कहीं जाना भी ये स्वतंत्रता है, ये स्वच्छंद अधिकार है। जब कई प्रधानमंत्रियों का आप तुलना कर लीजिए, लाल बहादुर शास्त्री जी प्रधानमंत्री हुए, उन्होंने देश को खाद्यान्न समस्या से दूर कराया।
हम्म
ये उनकी सोच थी। उनकी सोच उस समय ये नहीं थी कि पूजा तो हो ही रहा है, वो सोच वो सोच उनकी थी। उस समय जरूरत भी देश को उसी की थी। नेहरू जी प्रधानमंत्री, उन्होंने I T M I am, अगर इस इस सोच को हम अगर गलत कहते हैं तो जो, जो गलत कहता है उसकी सोच है वो। जो डेवलपमेंट के सोच की बात करता है उसको आप गलत कहते हैं तो गलत है।
लेकिन देखिए बिल्कुल देखिए, लेकिन रजनीकांत बिल्कुल ठीक है, लेकिन देखिए रजनीकांत मिश्रा जी, आज हर एक नेता धर्म के मुद्दे पर राजनीति करते हैं। जब नहीं देखिए जी बताएं।
नहीं नहीं नहीं, आप आपके चैनल पे सुनिए, मैं आपके चैनल पे बैठ के स्वामी प्रसाद मौर्य के गिरफ्तारी का मांग किया हूं बीजेपी से, मैं खुद किया हूं कि क्यों नहीं स्वामी प्रसाद मौर्य को गिरफ्तार किया गया अभी तक, क्यों नहीं बीजेपी एक्शन लेती है?
हम्म हम्म ठीक है,
वो नहीं लेंगे एक्शन, उनको पिछड़ा अगड़ा उनको भी करना है, वो वोट की राजनीति कर रहे हैं। अभी कोई दूसरा बोलेगा तो उस पर दुनिया छोटे छोटे केस में बुलडोजर चल जाएंगे। लेकिन बीजेपी से हमने मांग किया, एक उस दिन साधु बाबा बैठे थे, कोई बाबा जी, उन्होंने मांग किया, और यहां तक कि सपा के प्रवक्ता ने भी कहा कि भाई कार्रवाई करें, क्यों नहीं करते कार्रवाई?
बिल्कुल ठीक है, लेकिन देखिए देवेंद्र नाथ मिश्रा जी लगातार आप पर आरोप लग रहा है और सीधे सीधे रजनीकांत मिश्रा जी ने कहा कि शायद प्रधानमंत्री मोदी को विकास का काम नहीं करना, यही वजह है कि वो मंदिर जाते हैं और हिंदुत्व कार्ड खेलते हैं। क्या टेक होगा इस पर?
अगर कोई अगर कोई अपनी आंखें बंद कर ले उसे क्या, दिमाग की खिड़कियों को बंद कर ले उसे क्या सुनना। अभी मैं सबको सुन रहा था, बड़े गंभीरता से, मैं बीच में पीछे।
मैं अपनी टीम से बोलूंगी प्लीज भारतीय जनता पार्टी की प्रवक्ता की आवाज को थोड़ा ठीक किया जाए, लेकिन लगातार एक लंबे समय से गजेंद्र त्रिपाठी जी कुछ कहना चाह रहे हैं, प्लीज आप अपनी बातों को पूरा करिए।
देखिए, मैं तो ये कहना चाह रहा था कि भगवान श्री राम का मंदिर जो बन रहा है निश्चित तौर से कोर्ट के आदेश से बन रहा है, लेकिन कोई और पार्टी उसका श्रेय भी नहीं ले सकती।
जी हम्म
जो राम भक्तों पे गोलियां चलवाए हैं वो तो बिल्कुल मत बात करें, उनको तो बात करने का कोई अधिकार नहीं है।
हम्म
और जिन्होंने ये कहा है कि राम थे ही नहीं, वो भी ना बात करें एफिडेविट के साथ। सुप्रीम कोर्ट में कहा गया है कि राम थे ही नहीं, तो इसकी ये ये लोग तो बात बात करने लायक नहीं है ना। इनके इनको तो बात करने के लिए कोई जगह है ही नहीं है राम मंदिर के नाम पर। राम मंदिर का जितना विरोध इन लोगों को करना था कर चुके हैं। ये हिंदू जानता है कि कौन विरोधी है और कौन भगवान राम का समर्थक है। आज जो बीजेपी यहां पे सीना ठोक करके खड़ी है, क्यों खड़ी है? क्योंकि हिंदू जानता है कि हमारे लिए कौन खड़ा है, कौन खड़ा रहेगा।
हम्म
तो हिंदुत्व का कार्ड तो बीजेपी बराबर खेलेगी। और अभी इस देश में बीस से पच्चीस साल ये खेल होगा और यह खेल निश्चित तौर से चलता रहेगा। निश्चित कि इसलिए मैं आपसे कह दूं कि Ayodhya, मथुरा और काशी ये तीनों बीस से पच्चीस साल में निपटेंगे।
जी यानी कि गजेंद्र जी सीधे तौर पर माना जाए कि ये तीनों ही जो धार्मिक नगरी है ये राजनीति का बड़ा केंद्र रहेंगी आगामी बीस से पच्चीस साल तक।
बहुत बड़ा केंद्र है। मैं आपसे आपकी बातों से सहमत हूं कि सबसे बड़ा केंद्र है ये, और हिंदू के लिए यह हिंदू के लिए आस्था का विषय है।
हम्म
लेकिन जब किसी आस्था को आप राजनीति में ले आती हैं तो उस उस हालात को भी आप देखिए कि अकेले राम मंदिर के बल पर भारतीय जनता पार्टी आज देश के सत्ता पे बैठी है।
हम्म
तो आप सोचिए इसके बाद से आपके सामने है काशी, काशी का प्रकरण भी कोर्ट में आ चुका है, ठीक है।
बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
और अपना यहां भी आप देख लें कि मथुरा का भी प्रकरण कोर्ट में आ चुका है।
हम्म
प्रधानमंत्री का वहां जाना ये सामान्य बात नहीं है। मैं यहां पर असहमत हूं अपने लोकदल के प्रवक्ता से कि प्रधानमंत्री आज तक क्यों नहीं गए।
विचार कीजिए जरा एक बार, आप लोग तो राजनीतिक लोग हैं। प्रधानमंत्री एक संदेश दे रहे हैं वहां से और हिंदू उसको सुन रहा है, देख रहा है।
बिल्कुल
तो ये एक संदेश है इस राष्ट्र को कि अभी हम हैं और हम जब तक हैं इस चीजों को निपटा के जाएंगे।
बिल्कुल ठीक है आपने कि बड़ा संदेश एक देने की कोशिश लगातार हम भी शुरुआत से जिक्र कर रहे हैं कि देने की कोशिश लगातार बीजेपी के नेता आज ब्रज की धरती से करते हुए नजर आए। देवेंद्र नाथ मिश्रा जी क्या मेरे साथ जुड़ चुके हैं?
जी जी जी
देखिए देवेंद्र मिश्रा जी, आज एक बात तो साफ साफ क्लियर हो चुकी है कि लगातार जो धर्म की राजनीति है वो बीस से पच्चीस साल, साल तक अभी और अधूरी रहेगी, जैसा कि गजेंद्र त्रिपाठी जी ने जिक्र किया। लेकिन वहीं दूसरी तरफ रजनीकांत मिश्रा जी भी साफ तौर पर यह कहते हुए नजर आते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी लगातार सिर्फ हिंदुओं पर फोकस कर रहे हैं, उनके पास विकास के लिए मुद्दे नहीं है, विकास करने का कोई काम नहीं है। यही वजह है कि प्रधानमंत्री मोदी लगातार मंदिरों का रुख करते हैं। क्या वाकई भारतीय जनता पार्टी धार्मिक मुद्दों पर राजनीति करती है, जिस तरीके से आप पर आरोप लग रहे हैं?
जी जी पहली बात तो ये, अभी मैं सभी को सुन रहा था, आपको वही चीज है, अगर कोई चीज है तो सनातन है, बाकी वर्ग मजहब अनेक हैं, पंथ अनेक हैं, धर्म अगर है कोई तो हो सिर्फ सनातन।
हम्म हम्म
और धर्म दंड से जो राजनीति चलेगी उसकी दिशा हमेशा सही होगी।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी कर रही है राजनीति, सभी अपने ढंग से राजनीति करते हैं। अभी भाई ने बात बताया कि इनके पास जो राम को मानते ही नहीं, जो राम भक्तों पर गोलियां चलवाई, ये किस मुंह से बात करने के लिए खड़े हैं। अभी इन्होंने बात की स्वामी प्रसाद मौर्य जी, भारतीय जनता पार्टी उनके खिलाफ कार्रवाई करे, इनको एक मुद्दा मिल जाए, बैठे बैठा है धरना प्रदर्शन आंदोलन का, बाकी कुछ करना नहीं है। अरे अगर इनके अंदर थोड़ी नैतिकता हो, थोड़ा हिंदुत्व हो, थोड़ा संस्कारों परंपराओं को मानते हो, तो क्यों नहीं स्वामी प्रसाद मौर्य को उठा के पार्टी बाहर फेंक देते?
हम्म
इतना हिम्मत दिखाएंगे ये ये अपना काम करें। एक चीज अभी हम लोग बात जिस इशू पे करना उस पर मैं करना, लोग थोड़ा सा डाइवर्जन करते हैं।
हम्म
विकास कार्य किसी को दिख नहीं रहा, ना दिखे, हम तो कर रहे हैं, ताल ठोक के कर रहे हैं। देश की जनता देख रही, देश की जनता उसका सुख आनंद दे रही है, इसलिए जनता का समर्थन लगातार हमें मिलता जा रहा है कि अपनी जमीन बचाएं, ये अपने अस्तित्व को बचाने का जो संघर्ष कर रहे हैं।
ठीक है
मेरी एक शुभकामना है, ऐसी कोई गलती न करें कि नेस्तनाबूद हो जाए हिंदुस्तान की जनता की निगाह में।
बिल्कुल। देखिए आरिफ हबीब जी, एक उन्होंने इंडिकेशन दे दिया है कि आप कोई भी ऐसा बयान हिंदुओं के खिलाफ ना दे, हिंदुओं के लिए ना देना, आपकी पार्टी की तरफ से ऐसा कोई बयान सामने आए जिससे आपके अस्तित्व पर ही खतरा पड़ जाए।
कांग्रेस
सीधे सीधे जो इशारा है वो स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान पर है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी जो है वो चाहे तो कोर्ट चली जाए,
वैसा कुछ करेंगे नहीं ये।
हम्म
कोर्ट से आदेश करा ले, कोर्ट का आदेश तो सब मानता है।
पार्टी क्यों जाए, कोई भी जा सकता है, आप क्यों नहीं जा रहे हैं?
आप सत्ता में हैं, आप मुकदमा कीजिए उनके ऊपर, एफ I R लिखाइए, कोर्ट आदेश देगी, उनके खिलाफ चार्जशीट दाखिल होगी, केस चलेगा। आप क्यों नहीं जाते कोर्ट?
अच्छा आरिफ जी, एक एक, एक मुझे छोटी सी बात बताइए आरिफ जी, अगर आपके घर में कोई गलती करेगा तो क्या पड़ोसी उसकी शिकायत दर्ज कराएगा या आपका या आपकी दायित्व और जिम्मेदारी होगी?
आपको किसी ने कहा अभी अभी नहीं नहीं एक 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 सेकेंड मुस्कान जी, एक सेकेंड एक सेकेंड मुस्कान जी, मुस्कान जी नहीं नहीं मुस्कान जी एक सेकेंड मेरी बात सुनिए।
इनका धर्म नहीं
जी।
जिनको आपत्ति है, जिनको भी आपत्ति है, अभी हमारे लोकदल के साथी ने कहा कि भारतीय जनता पा, पार्टी को हमने कहा, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता ने भी कहा, मैं भी कह रहा हूं कि आप मुकदमा लिखाइए, जो न्यायिक प्रक्रिया होगी उस प्रक्रिया के तहत उनको सजा मिलेगी।
हम्म
आप क्यों नहीं कराते हैं?
होगा होगा तो है बच्चा होगा।
आप कन्हैया कुमार के मामले को भी ऐसे ही लटकाए रहे, चार्जशीट नहीं दाखिल किए और जिंदगी भर बुनाते रहेंगे।
हम्म
सत्ता में आप हैं, आप पावर में हैं, आप कार्रवाई कीजिए, आपको कौन रोक रहा है?
हम्म
आप Subramaniam ji National Herald case में कांग्रेस के खिलाफ मुकदमा करते हैं, आदम खां के खिलाफ सक्सेना जी मुकदमा करते हैं, तो भारतीय जनता पार्टी का कोई भी कार्यकर्ता चला जाए। आप कहते हैं कि हम सनातनी हैं तो सनातनी है तो आप जाइए ना, आपको कौन रोक रहा है? अच्छा, पहली बात। दूसरी चीज, आपने कहा कि हलफनामा दिया था इन्हीं लोगों ने कि हम बाबरी मस्जिद के ढांचे की रक्षा करेंगे, दिया था कि नहीं दिया था? कल्याण सिंह जी की भाजपा की सरकार थी और नहीं देने पर उनको सजा मिली थी, उनको कुर्सी छोड़नी पड़ी। तो आपने भी तो सत्ता में रहते हुए राम मंदिर के खिलाफ काम किया और हलफनामा दिया कि हम सुरक्षा करेंगे, सुरक्षा नहीं कर पाने पर सुप्रीम कोर्ट ने आपको सजा दी। आप कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ही इसकी श्रेय लेगी, क्यों लेगी श्रेय? भारतीय जनता पार्टी श्रेय लेगी जितने लोगों की जानें गई हैं नाजायज तरीके से। अगर कोई भी आंदोलन आपको चलाना है, कोई भी उसकी न्यायिक प्रक्रिया भारत में, संविधान में उसका कानून ने उसका तरीका तय किया है, आप कानून के विरुद्ध जाएंगे तो निश्चित रूप से आम आदमी की जान जाएगी और उस आम आदमी की जितने लोगों की जानें गई है उसकी भी दोषी भारतीय जनता पार्टी है। और अगर आपको सनातनियों सनातनियों का सनातनियों का नाम लेते हैं, हिंदुत्व का नाम लेते हैं, तो जो दो करोड़ लोगों को रोजगार देने की बात प्रधानमंत्री जी ने की थी, क्या उस वादे को आपने पूरा किया?
बिल्कुल ठीक है। हम्म
सौ स्मार्ट सिटी आपने पूरा किया? आपने कहा गंगा माँ ने हमको बुलाया, गंगा माँ क्या निर्मल हो गई? आप बात करते हैं भ्रष्टाचारी जितने हैं उनको आप भड़काते हैं और जब वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाते हैं तो महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री हो जाते हैं, असम में मुख्यमंत्री हो जाते हैं। आप बात करते हैं दूध के धुले की।
अरे ठीक है ना, ठीक है आरिफ हबीब जी, अभी महाराष्ट्र और इधर उधर नहीं जाते ना, मुद्दा हमारा आज है मथुरा तो उस पे रहते हैं, ठीक है।
आप हिंदू और मुसलमान के नहीं, आप आप हिंदू और मुसलमान का अब आप हिंदू और मुसलमान के नाम पे देश के लोगों गुमराह नहीं कर सकते, आप गुमराह नहीं कर सकते।
लेकिन देखिए तकी साहब, रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, लेकिन तारीख नहीं बताएंगे। इस बयान पर आपके पार्टी की तरफ से भी चुटकी ली गई थी, लेकिन आज जब प्रधानमंत्री मोदी ब्रज पहुंचे तो एक नारा जोर शोर से सुनने को मिला, कृष्ण कन्हैया हम आएंगे, माखन वहीं खिलाएंगे, मथुरा को पहचान लौटाकर अपना वचन निभाएंगे।
कबड्डी खेलते हैं राजनीति।
बड़ा संदेश इस बयान में छुपा है। तकी साहब,
नेता अखिलेश यादव जी जब मुख्यमंत्री बने तो उसी मथुरा में कृष्ण जी के मंदिर रखे और वो मंदिर निर्माणाधीन बन रहा और वो विश्व का अकेला मंदिर होगा जब बन करके तैयार होगा।
पहले बोलने दीजिए।
तो ऐसा नहीं है, हमारे नेता हमारे नेता ने वहां काम किया।
ठीक है तकी साहब।
अभी लोकदल के हमारे साथी ने कहा कि हमारे लोकदल के साथी ने वहां काम किया है। जितना भी विकास का काम उत्तर प्रदेश में है आज की डेट में, आप उठा करके देख लीजिए, समाजवादी पार्टी और गठबंधन दल के अलावा किसी और का होगा तो आप बताइए। एक्सप्रेसवे से लेकर के हमारा एक्सप्रेसवे है जिसको जिसके ऊपर फाइटर विमान उतरता है, आप बुंदेलखंड में बनाते हो तीन दिन में डैमेज हो जाता है।
अरे आरिफ जी, मथुरा पर बात करते हैं ना, मथुरा के लिए क्या किया आपने? आपने मथुरा के लिए क्या किया?
आप इन्हीं विफलताओं को छिपाने के लिए मंदिर और भगवान जी के पीछे छुप जाते हैं। भारतीय जनता पार्टी क्या बात करेगी? अल्लामा इकबाल साहब ने कहा था कि हम, हम इमाम हिंद मानते हैं भगवान राम को, और शेर है इसके ऊपर उन्होंने कहा था कि है राम के वजूद पर हिंदुस्तान को नाज, हम अहले वतन समझते हैं उनको इमाम हिंद।
तो बोलो।
तो हम तो राम जी को आदर्श मानते हैं, आज भी मानते हैं जितने भी लोग।
लेकिन एक एक बार की आरिफ हबीब जी, आप ही के सहयोगियों की तरफ से एक बार यह भी कहा गया था कि राम के अस्तित्व पर ही सवाल खड़े किए थे।
लेकिन आप ये कह करके किसी को भगवान राम को भगवान राम को भारतीय जनता पार्टी पेटेंट कराने का काम न करे और सनातन धर्म को, हिंदू धर्म को पेटेंट कराने का काम न करे।
ठीक है,
इस देश के अंदर करोड़ों लोग हैं, अरबों करोड़ों लोग हैं जो हिंदू हिंदू धर्म में आस्था रखते हैं, उनकी आस्था को चोट पहुंचाने का काम न करें। और आप संविधान से आइए, आप संविधान से आइए, भारत में संविधान लागू है।
बिल्कुल ठीक है,
आप जिस चीज की शपथ लेकर के आते हो उस शपथ के अनुसार काम कीजिए।
ठीक है।
केवल एक धर्म, केवल एक जात, केवल एक लोगों का नारा लेकर के उनको छलने का काम बंद कीजिए। आप नौकरी देने का काम कीजिए, आप जाति जनगणना की बात कीजिए, आप सबका अधिकार देने की बात कीजिए। आज आरक्षण समाप्त किया जा रहा है, आज पचास परसेंट आरक्षण बताइए, आपकी सत्ताईस परसेंट पचास परसेंट आबादी है।
अरे आरिफ हबीब जी, आरक्षण पर और किसी दिन चर्चा करेंगे, मुद्दा मथुरा डीरेल मत करिए। देखिए जवाब नहीं है तो मुद्दे को डीरेल मत करिए। तकी साहब देखिए एक बार एक ठीक है ठीक है आरिफ हबीब जी, आपका टर्न कंप्लीट हो गया।
मैं वही तो बात कर रहा हूँ कि इन्हीं इन्हीं मुद्दों इन्हीं मुद्दों की विफलताओं को लेकर के तो आप वहां छिप जाते हैं।
प्लीज प्लीज आरिफ हबीब जी, सबकी बातों को सुनिए प्लीज, आपकी भी किसी ने नहीं बोला, प्लीज अब तकी साहब को बोलने दीजिए। तकी साहब, जब राम मंदिर निर्माण को लेकर लगातार बातचीत चल रही थी, जब फैसला आ चुका था, तो लगातार ये कहा जा रहा था कि रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, लेकिन तारीख नहीं बताएंगे। चूंकि ये बीजेपी के मैनिफेस्टो में शामिल था तो इसमें फैसला आने में समय लग गया। लेकिन आज जब प्रधानमंत्री मोदी पहुंचे तो वहां पर एक और नारा सुनने को मिला कि कृष्ण कन्हैया हम आएंगे, माखन वहीं खिलाएंगे, मथुरा को पहचान लौटा अपना वचन निभाएंगे। ये आज भी सुनने को मिला है।
देखिए, हमें लगता है कि हम लोगों की जो मेमोरी है बहुत शॉर्ट है, और कहा यह भी गया था रामलला जी टाट में पट्टे सारे ठाट में, ये बात भी कही जाती थी।
हम्म
लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक पिक्चर आई थी सिकंदर आजम, शायद आप बहुत छोटी हूँ या उस पता नहीं हूँ, उस वक्त उसमें मोहम्मद रफी साहब ने गाना गाया था, राजेंद्र कृष्ण उसमें उन्होंने लिख दी थी, और वो गाने के बोलते हैं, जहाँ डाल जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, जहाँ सकता है हिंसा और धर्म का पगपग लगता है डेरा, वो भारत देश है मेरा।
हम्म हम्म
ये धरती है जहाँ ऋषि मुनि जपते प्रभु नाम की माला, हरिओम हरिओम करके था। ये बालक, ये हर बालक एक मोहन है, हर राधा एक बाला। जहाँ हर बालक एक मोहन है और हर राधा एक बाला। ये बात कब, ये गाना कब लिखा गया था? जब बीजेपी का अस्तित्व नहीं था तब की बात कही गई थी। और ये कह रहे हैं कृष्ण भगवान का सम्मान यही लोग करेंगे। तो भारतीय जनता पार्टी जो चीज पेश करते हैं अपनी तरह से जोड़ तोड़ के, उस एंगल से वो अपने आप को सबसे ऊपर रखते हैं, जबकि हर काल में भारत के अंदर भगवान का सम्मान हुआ है। और जब बताइए, जब इसमें लिखा है जब हर बालक एक मोहन है और राधा एक बाला है, तो हर बालक को अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए, हर राधा को स्कूल जाना चाहिए, हर बालक को खेलने के लिए मैदान मिलना चाहिए, हर राधा का सम्मान होना चाहिए। कुछ राधाएं सड़कों पे दिखाई दी हमें बृजभूषण शरण के खिलाफ आरोप लगाते हुए, उन राधाओं का क्या किया बीजेपी ने? तो बीजेपी नौटंकी करने वाली बात है।
अरे सैयद मोहम्मद तकी साहब, दिल्ली में भी आप ही की सरकार है, दिल्ली में कितनी सेफ है महिलाएं, ये आप नहीं मैं बोलूं तो ज्यादा बेहतर है।
दिल्ली में कानून व्यवस्था, मुस्कान जी मुस्कान जी आप जरा पढ़ के आइए, दिल्ली में कानून व्यवस्था आम आदमी पार्टी के हाथ में नहीं है, दिल्ली में कानून व्यवस्था बीजेपी के हाथ में, गृह मंत्रालय के हाथ में, अमित शाह के हाथ में।
तस्वीरें देखी होंगी, लेकिन आप लोग मुद्दे को बखूबी डीरेल करना जानते हैं, जो कि मैं होने नहीं दूंगी। गजेंद्र त्रिपाठी जी देखिए, Ayodhya की झांकी अब Mathura-Kashi, क्या दो हज़ार चौबीस का चुनाव मथुरा और काशी इन दोनों के इर्द गिर्द घूमता हुआ नजर आएगा क्या? और अगर ये वाकई मुद्दा बनता है तो ये सीधा फायदा किसको पहुंचाएगा?
देखिए, पहली चीज तो मेरी आपत्ति है, अभी अभी भगवान राम को कहा गया इमामे हिंद।
ये कोई मुद्दा नहीं है, मुद्दा हमेशा शिक्षा रहेगा, रोजगार रहेगा।
देखिए, इमामे हिंद नहीं है वो, वो भगवान हैं, ब्रह्म हैं वो।
हम्म
तो अपने शब्द को सोच के संभल करके बोलिए आप लोग। इकबाल गए कहीं और। अब आता हूं मुद्दे पर। निश्चित तौर से अभी विपक्ष इस चीज को समझने में कहीं न कहीं देरी कर रहा है।
हम्म
वो नहीं समझ रहा है कि जनमानस की इच्छा क्या है। अगर ऐसा रहता तो आप ये बताएं, अभी बात हो रही है ना कि स्कूल की, विद्यालय की, लड़की की, बच्चे की, फला की, ढेका की, सुनने वाला कोई है? योगी दूसरे टर्म में यूपी में आए
हम्म
अरे योगी जी ने क्या कर दिया दूसरी तरफ आके?
और अपने अपने बल पे आए हैं, अपने बल पे आए हैं।
स्कूलों क्या हालत है, अस्पतालों क्या हालत है, शिक्षा क्या हालत है, सड़कों क्या हालत है, उस मुद्दे पर क्यों नहीं बात करते?
और हिंदुओं का हिंदुओं का ठीका हिंदुओं का ठीका हिंदुओं के ऊपर छोड़िए।
सारे हिंदू इतना बह गए, गंगा गंगा
जो हिंदू को
अरे
शववाहिनी हो गई, सारी
अच्छा लगेगा
तकी साहब एक मिनट ना, आपकी
लाशें गंगा में हिंदू
जो हिंदू
बातों
भाइयों ने बही,
को अच्छा लगेगा हिंदू हिंदू
को सुना गया संयम से, प्लीज सुनिए।
हिंदुओं का सर्वनाश कर दिया, हिंदुओं का बच्चा घाट कर दिया, हिंदुओं की नौकरियां ले ली, हिंदुओं की पेंशन खा ली, हिंदुओं की रुपया करेंसी नीचे गिरता जा रहा है।
वही करेगा। आपकी कोई दाल यहां पर दलने वाली नहीं है, तो आपकी यहां पर कोई जगह नहीं है। यहां पर अखिलेश यादव लड़ते हैं, अखिलेश यादव ही लड़ेंगे।
आपका कोई यहां अस्तित्व नहीं है, इसलिए चुप रहिए। रहा सवाल यह कि अभी मुद्दे आए, भाई हिंदू को अगर भाजपा भाजपा पसंद है और भाजपा को सनातन पसंद है तो दिक्कत क्या है?
ये लड़ने वाले लोग साफ कर दिया गया है। क्या कर दिया उन्होंने देश के लिए? क्या भारत के लिए कर दिया?
दिक्कत यह है ना आपकी कि आपको हिंदू छूना भी नहीं चाहता है, आपको हिंदू छूना नहीं चाहता है, आपकी दिक्कत यह है।
हिंदुओं ने कर दिया? बकवास कर रहे हैं आप। अरे हिंदुओं का तो बेड़ा कर दिया आप, हिंदुओं का दलाल बन गए। क्या कर दिया हिंदुओं को आपने?
तो आपकी दिक्कत का, आपकी समस्याओं का निदान आपके पास होना चाहिए, भारतीय जनता पार्टी थोड़ी करेगी आपका इलाज।
हिंदुओं की नौकरी की बात नहीं करते, हिंदुओं की रोजगार की बात नहीं करते। क्या करेगा हिंदू? हिंदू अगर हिंदू की नौकरी नौकरी बात नहीं होगी।
और सनातन सनातन की जब भी बात आती है,
ये देश का दुर्भाग्य है कि इस
अरे तकी साहब एक
सनातन
देश के
एक करके बोलते
की जब भी
बीच के
हैं ना, प्लीज
बात आती है, आप लोगों के
अंदर इस धर्म की बात नहीं
प्लीज तकी साहब।
दिमाग के दिमाग के कीड़े तुरंत ही वहां पे चलने लगते हैं।
आती।
भाई सनातन से कितना नफरत है आप लोगों को, कितना नफरत लेकर के करना चाहते हैं आप लोग। भाई यहां मुद्दा यह हो रहा है कि माननीय माननीय प्रधानमंत्री जी मथुरा गए हैं भगवान कृष्ण जन्मभूमि पर, और यहां पर वहां के वहां जाने का राजनीतिक जो हलचल है उस उस पे यहां पे चर्चा हो रही है।
पंजाब में चुनाव हारे, हिमाचल में चुनाव हारे, पश्चिम बंगाल में चुनाव हारे, केरल में चुनाव हारे, केरल में चुनाव हारे। कितने राज्यों बीजेपी चुनाव हारी है? कितने कितने राज्यों में सरकार है बीजेपी की? कितने राज्यों में बीजेपी सरकार रह गई? महाराष्ट्र में सरकार गिर गई थी, बैकडोर सरकार बनाई।
और आप अनर्गल देखिए,
आसाम में सरकार गिर गई, बैकडोर सरकार बनाई।
अरे तकी साहब एक एक करके बोलते हैं ना तकी साहब, एक एक करके, शाउटिंग मैच नहीं सुनना है प्लीज।
लगातार बोलने से कोई चीजें नहीं हो जाएंगी, आप लगातार बोलते रहेंगे इससे जनमानस सुनने वाला नहीं आपकी बात को। देखिए मैडम, दो चीजें मैं कह दूं आपसे।
जी। हम्म
भारत की राजनीति धर्म पे आधारित आज के डेट में क्यों हो गई, समझिए।
हम्म हम्म
हम आठ सौ वर्षों तक गुलाम रहे,
कहीं बीजेपी नहीं है, सब जगह बीजेपी जा रही है।
हम्म
हम आठ सौ वर्षों तक लगभग गुलाम रहे, ठीक।
हम्म
हमारा सनातन धर्म पर सनातन धर्म पर हम लोगों ने कभी भी आठ सौ वर्षों तक कोई काम नहीं किया, ठीक है।
कोई गुलाम नहीं रहा है, गुलाम आप बना रहे लोगों को। जात पात का खेल खेल के, गंदा घिनौना खेल खेल के आप गुलाम बना रहे लोगों को।
अब रहा सवाल, देखिए बीच में लगातार बोल रहे हैं, अब आप ये ये चीज उचित नहीं है, उचित नहीं है, प्लीज आप ये बताएं कि
शिक्षा में बात क्यों नहीं कर रहे आप? अगर शिक्षा नहीं मिलेगी तो लोग गुलामी तो रहे, बिना शिक्षा के आदमी गुलामी रहेगा।
तकी साहब एक सेकेंड, तकी साहब हर एक साल दर साल यहाँ पर पांच सालों बाद सत्ता बदली है, तो अगर ऐसी चीज हो रही है तो इसके लिए हर एक पार्टी जिम्मेदार है।
कितने स्कूल बना दिए बीजेपी ने सत्ता बदलने के बाद छह सालों में?
सिर्फ आप बीजेपी को टारगेट करके हर एक चीज नहीं बोल सकते। तकी साहब प्लीज,
कितने स्कूल बना दिए? केंद्र में
अब तकी साहब
आपकी बातों को सुना गया
बीजेपी सरकार है,
रुकिए, प्लीज
है तो प्लीज थोड़ा संयम रखिए तैयब
राज्य में कितने स्कूल
प्लीज
साहब, प्लीज।
बना दिए,
तकी
आप आप रुकिए।
कितने अस्पताल बना दिए,
साहब प्लीज, तकी साहब एक अच्छी पार्टी के प्रवक्ता है,
देखिए,
क्या भला कर दिया? आज भी आज भी उत्तर
प्लीज मैं आपसे ये एक्सपेक्ट बिल्कुल नहीं करती हूँ।
अरे ये
प्रदेश से
मैं अपनी
ये अच्छी
सेवेंटी परसेंट लोग इलाज
टीम से बोलूंगी प्लीज
पार्टी कहाँ रही अब?
कराने दिल्ली आते हैं।
तकी साहब की आवाज को प्लीज म्यूट किया जाए, वो लगातार मेरी बातों को सुनने रहे। तकी साहब मैं आखिरी बार आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज आपकी बातों को सुना गया है, आप भी शांत होकर बातों को सुनिए, आपका टर्न आएगा तो आप बोलिएगा। बोलिए सर।
देखिए, मैं ये कह रहा हूं कि लगभग आठ सौ वर्षों तक ये देश गुलाम रहा, और गुलामी के दौर में न तो धर्म बचा और न हमारी शिक्षा बची।
हम्म हम्म
शिक्षा भी नहीं बचा। हम लगातार अशिक्षित होते होते चले आए, ठीक है।
हम्म
अंग्रेजों के दौर पे जब आया तो क्या हुआ, मैकाले की व्यवस्था आई, हम अपनी सनातन व्यवस्था, विद्या सब कुछ भूल गए। और उस हालात में आज जब कोई सनातन धर्म की रक्षा के लिए कोई सरकार आज आई है तो हर हर जितने भी हिंदू हैं, जैन हैं, बौद्ध हैं, सिख हैं, सनातनी जितने भी लोग हैं, यहां तक कि मुसलमान में भी तमाम ऐसे लोग जो कहते हैं कि हम सनातनी मुस्लिम हैं, हम कोई लाद करके नहीं आए थे बाहर से, हम इसी देश में हैं, सनातनी व्यवस्था को, यहाँ की संस्कृति को हम जानते हैं, जीते हैं, इसी में रहते हैं।
हम्म हम्म
तो जब ऐसे लोग आए हैं, ऐसी सरकार जब उनको मिली है तो उस सरकार का साथ दे रहे हैं। और सरकार भी लगातार सनातनी व्यवस्था में जितने भी मंदिर हैं, मठ हैं, सबके उद्धार के लिए कार्य कर रही है।
हम्म
इसलिए हिंदू उनसे जुड़ा हुआ है, एक बड़ा वोट वर्ग उनके साथ आ गया है। दिक्कत विपक्ष का यह है।
बिल्कुल ठीक है, धन्यवाद आप सभी गेस्ट का हमारे साथ इस महत्वपूर्ण चर्चा का बड़ा हिस्सा बनने के लिए। तो देखिए दो हज़ार चौबीस की लड़ाई क्या कृष्ण जन्मस्थान तक आई, क्योंकि देखिए दो हज़ार चौबीस से पहले जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी आज भगवान श्री कृष्ण के दर पहुंचे, पूजा अर्चना करते हुए नजर आए, एक बड़ा संदेश उन्होंने यहां से दिया है। और इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से साफ तौर पर एक बड़ा बयान अपने संबोधन में दिया गया कि जब से हमारा देश आजाद हुआ है तब से Ayodhya Ayodhya के साथ ही जितनी भी धार्मिक नगरी है वहां पर विकास की बात नहीं की गई है। तो यहां से एक हिंदुत्व के एजेंडे को तो धार देने का काम बीजेपी ने किया है और ब्रज की भूमि से आज दो हज़ार चौबीस के चुनाव का शंखनाद हो चुका है। अब I N D I A गठबंधन के पास ये हिंदुत्व क्या जो काट है ये क्या होगा, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन जिस तरीके से बीजेपी लगातार महीने दर महीने हिंदुत्व कार्ड फेंक रही है, क्योंकि दो हज़ार चौबीस का वो साल होगा और जनवरी वो महीना होगा जब दशकों का एक लंबा इंतजार खत्म होगा, रामलला अपने घर पर विराजमान हो जाएंगे। ऐसे में रामलला के विराजमान होने से पहले अब जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी मथुरा में पहुंचे हैं, श्री कृष्ण जन्मस्थान पहुंचे हैं, अटकलें हैं कि क्या अब श्री कृष्ण जन्मभूमि दो हज़ार चौबीस का सियासी मुद्दा बनेगा? क्या जब बीजेपी का दो हज़ार चौबीस का मैनिफेस्टो सामने आएगा तो क्या उसमें श्री कृष्ण जन्मभूमि का भी एक बड़ा मुद्दा देखने को मिलेगा? क्या श्री कृष्ण जन्मभूमि स्थान दो हज़ार चौबीस का एक बड़ा सियासी मुद्दा होगा? ये तो फिलहाल देखने वाली बात होगी। प्राइम डिबेट में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Prime tv. नमस्कार।
थोड़ा समय।